भारतीय जनता पार्टी chattisgarh के मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक अजय चंद्राकर ने शिक्षा विभाग में हुए घोटाले को लेकर प्रदेश सरकार को घेरते हुए कहा कि शिक्षा विभाग में जिस स्तर का घोटाला हुआ है, उसकी बानगी सुनकर बाकी घोटाले भी शर्मा जाएं। दुख इस बात का है कि मां सरस्वती के विभाग में कोई व्यक्ति भ्रष्टाचार के बारे में सोच भी कैसे सकता है।
प्रिय chattisgarh के मित्रों, chattisgarh के बच्चों का भविष्य पूरी तरह अंधकारमय हो गया है। मैं लगातार दो तीन दिनों से आप लोगों से बात कर रहा हूं कि स्कूल शिक्षा विभाग सिर्फ घोटालों और अनियमितता का विभाग बन गया है। आज के samachar पत्रों में आया है कि शिक्षा विभाग में जिस तरह की गड़बड़ी हुई उस संबंध में कोई निर्णय नहीं लिया गया है, यह शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव कह रहे हैं। कल शिक्षा विभाग के मंत्री जी कह रहे थे कि एफआईआर होगा, सारे आदेश निरस्त होंगे और फिर से काउंसलिंग की जाएगी। कितने दिन लगेंगे, कितना समय चाहिए, कितने पैसे का लेन देन हुआ, ये एक विषय है। कल मैंने सप्लीमेंट्री में ग्यारह हजार और चौबीस हजार बच्चों के फेल होने की बात कही थी। आज एक नया तथ्य सामने आया है। खेल गढ़िया योजना में कम से कम डेढ़ सौ स्कूलों ने खेल के सामग्री अमानक खरीदने के साथ साथ एक सौ अड़तालीस स्कूलों में कम से कम रंगीन टीवी खरीदे हैं। तो क्या स्कूल शिक्षा विभाग सामग्री खरीदने का विभाग, आत्मानंद स्कूल में घोटाला करने का विभाग और तबादला और पोस्टिंग और प्रमोशन पैसे में करने का विभाग और आत्मानंद के नाम से भ्रष्टाचार करने का विभाग बन गया है? यही chattisgarh की शिक्षा व्यवस्था है। और चाहे तत्कालीन मंत्री हो, चाहे वर्तमान मंत्री हो, मुख्य सचिव जी के बयान का क्या अर्थ है कि अभी कोई निर्णय नहीं लिया गया है? इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह होता है कि चार हजार से ज्यादा जो ट्रांसफर, पोस्टिंग और प्रमोशन हुए हैं उसमें चूंकि पैसे लिए जा चुके हैं इसलिए कुछ भी नहीं होगा। वो पैसे सब तक यथास्थान पहुंचाए जा चुके हैं इसलिए कुछ नहीं होगा। ये सब भुगतना पड़ेगा पात्र लोगों को, ये सब भुगतना पड़ेगा chattisgarh के मास्टरों को, शिक्षकों को, जिन्होंने पैसा देके काम संपादित करवाया है। भूपेश है तो भ्रष्टाचार है, ये साबित होता है। भूपेश है तो अनियमितता है, ये साबित होता है। भूपेश है तो शिक्षा नहीं है, ये साबित होता है। भूपेश है तो chattisgarh अंधकार के गर्त में है, ये साबित होता है। मित्रों, इस।